पैसूं की तंगी से पाना चाहते हैं चुटकारा, तो करें ये उपाय मंगलवार के दिन इस उपाय को करने से दूर होगी परेशानी करें ये उपाय छपपर फाड़ के बरसेगी हनुमान जी की कृपा दोस्तों मंगलवार का दिन बजरंग बली का माना जाता है कहा जाता है कि इस दिन भगवान हनुमान की पूजा अर्चना करने से भगवान प्रसन्न होते हैं आपको बता दें कि पवन पुत्र हनुमान जी को शक्ति, शांती, बुद्धी और भक्ती का देवता माना जाता है माना जाता है कि भगवान बजरंग वली की पूजा श्रद्धा भाव के साथ की जाए तो वो जल्द ही प्रसंद हो जाते हैं और मंगलवार के दिन भगवान हनुमान जी की विदिवत पूजा करने के साथ कुछ जोतिशिये संबंदी उपाय करना लाबकारी होता है पैसों की तंगी, रोग दोश, भैसे छुटकारा पाने के लिए मंगलवार के दिन इन उपायों को आजमा कर भगवान हनुमान जी को प्रसंद कर सकते हैं अगर आपको बात बात पर गुस्सा आता है तो मंगलवार के दिन सुबह उठकर सनान के बाद अनुवान जी की पूजा कर पूरे दिन उपवास करें मानेता है कि प्रतिक मंगलवार को ये उपाय करने से धीरे धीरे गुस्सा कम होने लगेगा आपको खुद स्वयम में बदलाव महसूस होंगे चलिए अब आपको उपायों के बारे में बताते हैं दोस्तों मंगलवार के दिन सुबह जल्दी उठकर सनान ध्यान करें उसके बाद पीपल के पेड़ के निचे सरसों के तेल का दिपक जलाएं और पूर्व दिशा में मुह करके तुलसी की माला में श्री राम नाम का जाप कम से कम 11 बार करें हर मंगलवार को ऐसा करने से बजरंग बली प्रसंद होते हैं मंगलवार के दिन हनुमान यंत्र की स्थापना से भी बहुत लाब मिलता है आज के दिन अपने पूजा घर में इस यंत्र को स्थापित करें और हर दिन इसकी पूजा करें इससे हमारी सारी मनोकामनाय पूरी होंगी मंगलवार के दिन शाम के समय हनुमान मंदिर में जाकर शुद्धगी का दीपक जलाएं और हनुमान चालिसा और बजरंग बान का पाट करें इससे आपकी सारी समस्याएं जल्ददूर होंगी मंगलवार की शाम को हनुमान जी को केवडे का इत्र अत्वा गुलाब की माला चड़ाने से भी वो अपनी कृपा भक्तों पर बरसाते हैं इसके अलावा शनी दोश से चुटकारा पानी के लिए भी मंगलवार का दिन सबसे उत्तम है आज की इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं आगली वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार